हाँ तो मेरे प्यारे छात्रों, आज के इस वीडियो में हम class 9th का पदखंड, जिसका चैप्टर 10 है हिंदी का, जिसका नाम है nimmo ki maut par, ठीक है, nimmo ki maut par। तो ये बहुत ही अच्छा कविता है जो शहरी जीवन को दर्शाता है कि शहर में गरीब लोगों के साथ क्या होता है। समझिएगा एक एक लाइन का अर्थ और इसका प्रश्न उत्तर भी। इससे पहले और बाद का सारा वीडियो बना हुआ है आपके अलग अलग सब्जेक्ट्स का। आप प्ले लिस्ट में जाइए, अपने काम के वीडियो को स्क्रॉल करके जरूर देखिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, बाद में चैनल खोजिएगा नहीं मिलेगा पछताइएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, वह भीगी हुई चिड़िया की तरह फुरफुराती थी। जब चिड़िया भीग जाती है ना तो उसको उड़ना नहीं होता, फरफराता है पंख ताकि पानी झर जाए, ठीक है। अब वह कौन? तो निम्मो। हम जानते थे अंधेरे कोने में दुबक एक सूखी रोटी और 3 दिन पुराना साग वह चोरों की तरह खाती रही कई बरस। अब कवि कहते हैं कि उसके आसपास के लोगों को पता था कि निम्मो नौकरानी है, 3 दिन पुराना रोटी और साग कोने में दुबक कर खाती है। अब क्यों खाती है तो आज को समझते हैं आगे, ठीक है। और कई बरस, सालों साल उसने चिट्ठी नहीं लिखी अम्मा को, टेलीफोन के पास उसका फटकना निषिद्ध था, मना था। कवि क्या कहते हैं, निम्मो नौकरानी है और आज के लोगों में नौकरानियों का, नौकर का शहरी जीवन में क्या हाल है, कवि उसको प्रस्तुत करते हैं। कवि निम्मो की दयनीय दशा का वर्णन करते हुए कहता है कि वह भीगी चिड़िया की तरह घर के अंधेरे कोने में दुबक कर पंखे फड़फड़ाती थी। जैसे चिड़िया जब भीग जाती है तो वह फड़फड़ाते रहती है, उड़ना नहीं होता है उसको, तो फड़फड़ाती। सूखी रोटी 3 दिन का बासी साग, बासी मतलब 3 दिन पुराना, खाती जीवन बिताती रही। और शिक्षा पढ़ी नहीं, अनएजुकेटेड थी, और शिक्षा के कारण उसने वर्षों से अपनी माँ को चिट्ठी नहीं लिखी, क्योंकि चिट्ठी लिखने के लिए तो लिखना आना चाहिए ना, तो पढ़ी लिखी नहीं थी तो माँ को चिट्ठी भी नहीं लिख पाई। साथ ही अभावग्रस्त, बहुत सारी चीज़ों की कमी रही, एवं महानगरीय समाज द्वारा अपेक्षित अथवा तिरस्कृत होने के कारण टेलीफोन के निकट जाने उसे मना था। अब महानगरीय जीवन में क्या होता है, गरीब लोगों को, कमजोर वर्ग को टेलीफोन के पास जाने से मना किया जाता है, तिरस्कार किया जाता है, बेइज्जती किया जाता है, तो उसको मना था। कवि के कहने का उद्देश्य यह है कि महानगरों में घरेलू नौकरानी उपेक्षा का पात्र मानी जाती है, बस उससे काम लिया जाता है, उसका कोई सम्मान नहीं, ठीक है। आगे देखिए, हमें मालूम था लानतों गाली लात घूसों के बाद लेटी हुई ठंडे फर्श पर गए रात जब उसकी आंखें मूंदती थी, एक कंपन पूरी धरती पर पसर जाता था। उसकी थमी हुई हिचकियां उसके पीहर तक चली जाती और हर रोज अनुपस्थित एक घाव उसके शरीर के भीतर कहीं रहा होगा और शायद कुछ अनकही प्रार्थनाएं नींद में। मतलब कवि का क्या है कि कवि कहते हैं कि काम करने वाली जो घरेलू नौकरानी जो होती है उसकी दुर्दशा, खराब दशा, बेकार दशा का वर्णन करते हैं। उन्हें गृही स्वामी मतलब घर के मालिक का डांट गाली सुनने के साथ ही लात तथा घूसे भी सहने पड़ते। नौकर जब गलत काम या कुछ थोड़ा सा गड़बड़ करते, सही भी करे, मालिक के मन के जैसा नहीं करे, मन मुताबिक नहीं करे, तो मालिक गाली तो देते ही, कभी कभी लात घूसे भी चला पड़ते। वह रात में जब सोती थी तो उसका हृदय विदीर्ण हो जाता था। अब रात में जब सोती थी, क्योंकि उसका जीवन ही वैसा था, कर भी क्या सकती थी, जा कहाँ सकती थी, पढ़ी लिखी नहीं थी, तो रोती थी। फलतः वह अपनी व्यवस्था पर कराह उठती थी। वो भी जोर से रो भी नहीं सकती, मालिक सुनेगा तो और मारेगा, इसीलिए मन मन कराहती थी, ठीक है।
मन की व्यथा उसे झकझोर डालती थी, मन में सोचते सोचते और भी टेंशनलाइज हो जाती थी। यही व्यथा उसकी आह बन उसके मायके तक चली जाती थी। मतलब इतना रोती थी। और लड़की का क्या होता है, मायके, माँ ही माँ ही तो होती है, तो माँ के पास उसकी आवाज़ मानो चली जाती हो। कवि कहते हैं कि हर दिन इस अमानवीय व्यवहार से उसके आप से घृणा उत्पन्न कर दिया और सुप्तावस्था में जीवन मुक्ति के लिए प्रेरित करने लगा। अब देखिए, हर दिन उसके साथ जो दुर्व्यवहार होता था, मार लगता था, गाली सुनना पड़ता था, तो जब वह सोती थी तो उसे अपने जीवन से घृणा होने लगा कि हम बेकार जी रहे हैं, इससे में अच्छा है तो मर ही जाए, और भगवान से मौत मांगने लगा। ठीक है, यह शरीर जो तीस बरस से इस दुनिया में था और तीस बरस उसे रहना था, यहाँ पर एक दिन रेत की दीवार की तरह गिरी वह सहसा उसके चले जाने में कोई रहस्य नहीं था। अब देखिए, जब गरीब लोग मरता है तो लोग कहते हैं भगवान का लिखा था इतना ही हुआ, और अमीर लोग मरता है तो बाप रे क्या हो गया, कल तो ही देखे थे कितना अच्छा था, ऐसा था वैसा था, भगवान अच्छे आदमी को उठा लिया। तो ये होता है। तो कवि कहते हैं यह शरीर अर्थात निम्मो तीस वर्ष तक इसलिए जीवित रही, तीस वर्ष के बाद मर गई क्योंकि उसे इतने ही दिन तक जीवित रहना था। निम्मो तीस वर्ष तक इसलिए तीस वर्ष में मरी क्योंकि उसे तीस वर्ष ही जीना था, यानी उसकी आयु तीस वर्ष की ही थी। लेकिन एक दिन जब वह बालू की दीवार के समान एकाएक ढह गई, मर गई, अर्थात उसकी मृत्यु अचानक हो गई, तो उसकी मृत्यु के कारण के बारे में कहीं कोई चर्चा तक नहीं हुई, क्योंकि सबको पता था नौकरानी है, गरीब है, और इसका उम्र ही तीस वर्ष लिखा हुआ है। तात्पर्य कि महानगरीय समाज में गरीबों के अचानक मृत्यु पर कोई प्रश्न खड़ा नहीं होता, वहीं अमीर मर जाए तो आपको पता है क्या होगा। तो आपका ये चैप्टर खत्म होता है। आ जाते हैं इसके प्रश्न उत्तर पर। निम्मो समाज के किस वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है, किस वर्ग के नाम से निम्मो दिखलाती है? तो निम्मो भारतीय समाज के जो शोषित, जो पीड़ित वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है। निम्मो भारतीय समाज की आम जन, जो गरीब लोग हैं, निम्मो के माध्यम से पूरे भारतीय समाज के शोषित, पीड़ित, दलित जन की पीड़ा, वेदना, जिंदगी की विविधता, विभिन्न स्थितियों का कवि यहाँ पर चित्रण किए हैं या चित्रण किया गया है। दूसरा है, कवि ने निम्मो की तुलना भीगी हुई चिड़िया से क्यों की है? तो देखिए, जिस प्रकार भीगे हुए पंख से चिड़िया उड़ नहीं सकती, फुदक नहीं सकती, वह भीगी पंख के कारण विवश हो जाती है, क्योंकि भीगे हुए पंख फरफरा सकते हैं और उसे उड़ने में सहयोग ना देकर वही पंख चिड़िया के लिए बाधक बनते हैं। उसी प्रकार भीगी हुई चिड़िया की तरह निम्मो का भी जीवन है। वह नौकरी करती है, नौकरी का सब कुछ उसका स्वामी मालिक होता है, बिना उसके वह पल भर भी इधर उधर नहीं घूम फिर सकता। मालिक के बिना मन के अपने मन की बात वह नहीं कर सकता। नौकर बनना ही गुलामी की निशानी है। अतः निम्मो आज़ाद नहीं है, वह गुलामी की ज़िंदगी जी रही है, इसी कारण वह विवश है, बेबस है, लाचार है। समझ गए। अगला आपका क्वेश्चन, निम्मो को जो यातनाएं दी जाती थी उसे कविता के आधार पर अपने सब जो कष्ट निम्मो को दी जाती थी, तो निम्मो घरेलू नौकरानी थी, वह मुंबई जैसे महानगर में रहती थी निम्मो, ठीक है।
कवि अपनी कविता में लिखा है, हमें मालूम था लानतों गाली घूसों के बाद लेटी हुई ठंडे फर्श पर गाय गए रात जब उसकी आंखें मूंदती थी, कंपन पूरी धरती पर पसर जाता था, उसकी थमी हुई हिचकियां उसके पीहर तक जाती थी, नैहर तक जाती थी। ठीक है, उसकी थमी हुई हिचकियां उसके पीहर तक चली जाती थी। इससे कवि का क्या मतलब है, क्या अभिप्राय है? तो घोर यंत्रणा से पीड़ित होकर, घोर कष्ट से पीड़ित होकर, घायल होकर जब निम्मो ठंडे फर्श पर बीती रात में निढाल बनकर गिर जाती थी, मतलब चटाई भी नहीं था सोने के लिए, तन मन यंत्रणा की मार से वेदना युक्त हो गया, कष्टमय हो गया, पोर पोर में दर्द और टीस उठ रही है। अत्यधिक रोने के कारण उसकी हिचकियां रुकने का नाम नहीं लेती। जब खूब लोग रोता है और रोना बंद करता है तो सिसकते रहता है, लगता है उसकी हिचकियां जो थम थम कर उठ रही है उसकी आवाज़ उसके पीहर यानी मायके तक पहुंच चुकी है। आवाज़ क्या है, उसके माँ के पास पहुंच चुकी है। इस कविता के माध्यम से कवि ने समाज के किस वर्ग के प्रति अपनी सहानुभूति प्रकट की है। तो nimmo ki maut par कविता विजय कुमार द्वारा रचित अत्यंत ही मार्मिक और संवेदना से युक्त कविता है। इस कविता में निम्मो एक प्रतीक के रूप में प्रयोग है, मतलब निम्मो नाम की जो नौकरानी है वह एक प्रतीक है, उदाहरण है, ठीक है, उसी के जैसे लोगों के लिए प्रयुक्त है। निम्मो मात्र एक घरेलू नौकरानी नहीं है, बल्कि वह कवि के दृष्टि में समाज के अभावग्रस्त वंचित समाज का प्रतिनिधित्व करती है। इस कविता में मानवीय संवेदना का पता चलता है। समाज के शोषित, दमित, पीड़ित, दलित और अभावग्रस्त समाज के जो आम जन की दुर्दशा है, पीड़ा के प्रति संवेदना व्यक्त की गई है। भारतीय समाज में जो अराजकता और अव्यवस्था विद्यमान है उस ओर भी कवि ने ध्यान आकृष्ट किया है। पूरी धरती पर कंपन पसर जाने का क्या कारण है, स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, कवि कहते हैं कि जब निम्मो के रूप में आम आदमी धरती पर पीड़ित रहेगा, कष्ट शोषित रहेगा, कष्ट और परेशानियों से जूझता रहेगा, तब तक यह पूरी दुनिया धरती पर कंपित हो रहेगी, हिलती रहेगी। इसे कंपन से धरती पीड़ा के दर्द से कराह उठेगी, समग्र संसार व्याकुल हो जाएगा और इस कष्ट से धरती हिलने लगेगी। वह चोरों की तरह खाती रही कई बरस में कवि ने चोरों की तरह का बात किस उद्देश्य से किया है? देखिए, nimmo ki maut par नामक कविता में कवि ने निम्मो, निम्मो नाम की जो लड़की थी नौकरानी, जब खाना खाती थी तब वह चोरों की तरह छिपकर खाती थी। अब क्यों? क्योंकि उस दृश्य का चित्रण कवि ने स्पष्ट रूप से अपनी कविताओं में किया है। कवि कहता है कि निम्मो चोरों की तरह इस कारण छिपकर खाती थी क्योंकि उसे खाने के लिए एक सूखी रोटी और तीन दिन का बासी साग खाने को दिया जाता था। इस सरे गले खाना को अगर कोई देख लेगा तो क्या कहेगा? इसी लोक लाज से, इस लाज के कारण वह चोरों की तरह अंधेरे में छिप कर और दुबक कर खाना खाती थी। यहाँ निम्मो को लोक लाज की चिंता थी, किंतु समाज की कतई परवाह नहीं था। समाज को उसकी कोई परवाह, जिस वर्ग ने निम्मो को ऐसी बासी खाना लिए दिया था। निम्मो नौकरानी थी, फिर भी लोक लाज की चिंता थी, लेकिन समाज के लोगों को कोई चिंता नहीं थी।
अगला है, और शायद कुछ अनकही प्रार्थनाएं नींद में, इस पंक्ति में प्रार्थनाओं को अनकही क्यों कहा गया है? तो देखिए, nimmo ki maut par नामक कविता ने में निम्मो की द्वारा अनकही प्रार्थना पर प्रकाश डाला गया है। कवि ने अपने विचारों को कविता के माध्यम से व्यक्त किया है कि प्रार्थना जोर जोर से चिल्लाकर नहीं की जाती, प्रार्थना तो मन ही मन हृदय से की जाती है। यहाँ निम्मो की घायलावस्था की स्थितियों पर कवि काफ़ी द्रवित हैं। कवि कहते हैं कि निम्मो प्रताड़ना गाली मार से घायल हो चुकी है, उसका तन ही नहीं मन भी घायल अवस्था में है। उसके भीतर हृदय पर जो घाव के चिन्ह हैं वे देखे नहीं जा सकते बल्कि महसूस किए जा सकते हैं। निम्मो घायलावस्था में नींद में बेसुध पड़ी हुई है। कवि देखता है और सोचता है कि निम्मो नींद में ही अव्यक्त भाव से प्रार्थना में मौन है, वह अपनी मुक्ति के लिए मौन प्रार्थना कर रहा है ईश्वर से, भगवान से। और तीस बरस उसे रहना यहाँ था, यहाँ यह कहकर कवि हमें क्या बताना चाहते हैं? तो कवि की दृष्टि में भारतीय आम आदमी की औसत आयु साठ वर्ष की होती है। कोई साठ, कोई पैंसठ, कोई सत्तर, कोई चालीस, कोई पचास जीते हैं। nimmo ki maut par कविता में कवि ने भाव को व्यक्त करते हुए कहा है कि निम्मो की उम्र तो अभी तीस वर्ष की हुई थी, निम्मो तीस वर्ष की प्रौढ़ावस्था को छू रही थी, उसे भारतीय औसत आयु के अनुसार तीस वर्ष और रहना चाहिए था, किंतु इसे दुर्भाग्य ही कहा जाएगा कि वह साठ वर्ष की उम्र को पार नहीं कर सकी। साथ ही असमय में ही मृत्यु की गोद में चली गई। अभी उसे जीना था और इस धरती पर उसे रहना था। निम्मो की अल्प आयु मृत्यु पर कवि हृदय से अफसोस व्यक्त करती है और उसके प्रति सहानुभूति प्रकट करती है। तो आपका ये चैप्टर खत्म हुआ। इस वीडियो में हमने आपको दसवां चैप्टर nimmo ki maut par बताया। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपको हम ये दस के बाद जो चैप्टर आता है ग्यारहवां चैप्टर पर, ठीक है। थैंक यू, धन्यवाद।